नमस्कार दोस्तों दोस्तों, हरे घर में किसी ना किसी को blood pressure low या high की दिक्कत रहती ही रहती है आج हम आपके लिए gram-baan उपाय लाएं जिसको कर लेने से आपको जनुदी की बहर blood pressure की दिक्कत नहीं होगी तो उपाय क्या है आप सभी जानते हैं आवले का ब्रच किसका प्रतीक है? लचमी का, बेल पत्र का ब्रच किसका प्रतीक है? पारबती का, नीम का ब्रच किसका प्रतीक है? अंबेमा का, जिस ब्यक्ति को ब्लड पेशर लो या हाई की विमारी रहती हो, बार बार पसीना आ जाता हो सरीर पर, ब्लड पेशर की जादा से जादा दिकत हो जाती हो दवा लेने पर भी थोड़ी देर आराम रहता हो उसके बाद वैशे फिर हो जाता हो तो उस ब्यक्त को एक छोटा सा उपाय कर लेना चाहिए जिंदिगी भर उसे ब्लेड पिशर की बिमारी नहीं होगी क्या उपाय है एक लोटा पानी भरो साथ पत प्रती दिन ज्येमाइर much लो या हाई की दिकत हो उस लोटे को फ्लेड से ढखकर रख दो और सुबह स्नान करके वही ब्यक्त जिसे ब्लेड प्रीशर लोओ या हाई की दिक्कत है उसे ही उस लोटे को ले जाकर सिवलिंग को समर्पित करना है और उसी का पानी साथ बार ग्रहन करना है उसी जगह पर ब्लेट पेशर नॉर्मल हो जाता है अगर सो मोड़ करते हूँ यह उपाई तो ग्यारा सो मोड करना 11 सो मर करते ही देखेंगी क्या चमतकार होता है अगर आप प्रति दिन करना चाहते हो तो 15 दिन लगतार करना फिर आप देखना कभी भी आपको ब्लड पेशर की बिमारी नहीं होगी कभी भी नहीं हर हर महादेव